कि है कि है कि है लो गुड मॉर्निंग गाईज वेलकम एवरिवन आज की जो डेट है वो है 24 अपरेल और अभी मार्केट का जो सिनारियो है वन डे में प्राइस एक्षन क्रियेट हो चुका है मार्केट का डाउन साइट की मौवमेंट का बट इस्टिल यहां पर हम वेट अकॉर्डिंग टू मार्केट यहां पर क्योंकि यह कंटिनियूस सेल भी हो सकता है यहां पर अगर मैं बता हूं तो अभी मैं 42 200 का यहां पर कॉल सेल करके लिए गया था मैं पोजिशन दिखा देता हूं तो यह कुछ पोजिशन से अभी 50 कॉंटिटी इसको हमने सेल किया थ सारा कुछ रिस्क मैरेजमेंट के साथ में हैं यहां पर अगर मार्केट 42 200 के ऊपर अगर सस्टेन करने लगता है तो तब हम इस पोजिशन को एक्जिट करेंगे हमारे जो मेजर जो यहां पर स्टॉप लॉस है वो इसका हाई याने 42 379 मतलब कि अगर मार्केट इस हाई को क् देखना होगा कि 42 200 के उपर सस्टेनविल्टी हो रही है या नहीं हो रही है क्योंकि यहीं वह स्विंग है जहां से सेलर सेंटर हुए है तो देखना होगा अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अपन हो जाता है तो फिर हमको जो भी बैस प्राइस मिलेगा पुल बैक्स में या फिर उसमें हम एक्जिट करेंगे अगर मार्केट गैप डाउन हो जाता है तो फिर हम थोड़ा सा होल्ड करेंगे तो यहां पर यह सिनारियो है इस सब चीज का मैक्सिमम लॉस हम इस ट्रेट में 5000-6000 के ही अराउन प्लान करेंगे इससे ज्यादा डिस्क नहीं जैसे कि आप जानते हैं मैं option buyer हूं बट मैं कम quantity में option selling positional option selling practice कर रहा हूं तो यहां पर मैं wait करूंगा देखता हूं क्या होता है मार्केट अगर one day में देखोगे तो एक bullish swing में है market बट यहां से मार्केट में sellers ने अपना domination दिखाया है इस्टिल देखते हैं क्या continuation होता है नहीं होता है या sideways है या buyers फिर से आते हैं तो यह हमारा जो ultimate है इसका हाई 42,382 मतलब कि अगर यह high market निकाल देगा तो market फिर यह बार्केट चलिए buyers भी है market में तो यह high के उपर अगर market अगर निकालता है sustain करता है और हम Friday को ले गए थे position तो अभी दो दिन हो चुके हैं तो कुछ time decay भी हमको मिलेगा और मैं one day में दिखा दू तो market एक trend line को maintain करते और जिसके बार्केट काफी ऊपर तक buying swing को create कर चुका है तो यह कुछ ऐसा था यहां पर यहां ही से breakout हुआ था कि ओके देखते हैं अभी प्री ओपन मार्केट होगा नौ से नौ साथ आठ तक तो उसमें देखते हैं market का क्या बनता है कहां gap up खुल रहा है gap down खुल रहा है फिर मैं update करता हूँ होगे वैस टाइम हो रहा है नौ बच के नौ मिनिट और यहां प्री ओपन मार्केट खतम हो चुका है market जो है 42,468 पर open हो रहा है जो कि हमने morning में stop loss discuss किया इसका high तो previous swing high के ऊपर market discuss कर रहा है और यहां पर एक point और है कि market में जहां से एक sharp selling होई थी उसी point पर market यहां पर open हो रहा है तो यहां पर थोड़ा सा wait करेंगे यहां पर market हालागी हर्डल निकाल सकता है 42,500 बट यहां sellers है कही न कहीं से rejection आएगा और इस जब resistance में market support लेने का try करेगा तो इसी के आज पास यहां पर हम अपना positions को exit करने का try करेंगे 42,400 या 350 के बीच में हम यहां पर अपनी positions को square off करेंगे क्योंकि इसके ऊपर भी 42,600 पर भी एक यहां पर major resistance है जहां से यहां sellers है यहां sellers है तो यहां पर resistance activity हम को selling activity देखने को मिलेगी तो उसके बाद हम यहां पर positions को square off करेंगे time decay का कुछ ज़्यादा यह देख सकते है 351 point का market gap up open हो रहा है तो यहां से हमारा 40 to 200 तो 200 point यह रहेगा और add the money तो 100 rupees के आज पास यहां पर हमको premium में आप point देखने को मिल सकते है और यहां पर जो है price में resistance तो आया है यहां पर wait कर सकते हैं अब यहां पर फिर हमको मार एक्सपेक्टेड लॉस यहां पर इंक्रीज हो जाएगा अभी मार्केट एक्जेक्ट ली 42 300 से सपोर्ट अक्टिविटी दिखा रहा थोड़ा सा वेट करेंगे जैसी बाइंग एक्टिविटी कंफर्म होगी यहां से एक्जिट करेंगे अब एक्टी करेंगे कि अज़ार सेंटर तो हो रहे हैं हमें थोड़ा सा ग्रेट करना होगा लॉस्थ तो हमें बुक करना होगा कि आपके मैं अपडेट करता हूं ओके गाइस मैंने सेलिंग की पोजिशन यहां पर एक्जिट करती है और कि यहां पर जो है इसपोर्ट में इस सेलिंग डिकर रही है बट ऑप्शन यहां पर रियक्ट नहीं कर रहा है तो यहां पर हमने अभी विलहाल में यहां पर लॉस्ट कर लिया है इस ओके यह एक्सपेक्टेड ही लौस था इसलिए इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है इस लॉस के बाद भी हम अपना इंटर्डेट कर पाएंगे अभी जस्ट यह वाली पॉजिशन ओपन इसलिए चुड़िए क्यों सी बाइंग की है अगर कोई मुवमेंट होगा तो यहां पर हमको मिल जाएगा ओके गाइस यह वही ऑप्शन का चार्ट है जिसको हमने शॉर्ट किया था तो देख सकते हैं किस तरह से ऑप्शन अब मूव कर रहा है तो इसलिए यहां पर हमने अपना एक्सपेक्टेड लॉस बुक कर लिया है क्योंकि यहां से और ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं दिख यहां से तो आशीक से मार्केटShot अब ब्लीचर है श्ब्राइव कर तो मार्केट करें गया करेंगे कि तो इससे सेनारियो हो है हाप समंझ नहीं आ रहा होगा वे देख सकते हैं बायकित कैसी रिवर्स कर गभाई है । ओम कुए त् plac класс के सब्सक्रिट की तरह एक्ट कर रहा है मार्किट के लिए आज है अधू के मैं अप्डेट करूंगा ए भी गूरे ले सीजिए्जिए सेनारियो है मार्कट का यहां पर अभी यह हाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट जो है इसquently जो रइस्टेंस है कि यह वाना जो र offen होके क्ने करने कर कर रहा है इसको मार्केट सपोर्ड की तरह कर सकता है भात है कि प्र इसके तरह बाइब समेत mesa नहीं करता यहां पर एक psychology यहां पर एक psychology point यह होगा कि जो भी persons मेरी तरह इस option को sell करके ले गये होंगे तो इस प्राइस के देख रहे होंगे एक exit मिल जाए लेकिन अभी तक के कोई भी exit नहीं मिला है मिन्स यहां पर option seller जो है इस option के seller trap हो चुके हैं यहां पर जैसे यह option seller प्रॉफिट बुक करेंगे बाइबेक करेंगे तो यहां पर और एक रीकावरी देखने को मिल सकती है कि अब टाइम हो रहा है 9 बच के 30 मिनिट और अब हम यहां पर फिलाल हमको कोई टेड नहीं मिल रहा है अब मार्केट को हम स्टेबलाइज होने देंगे मार्केट अपने प्राइस को मीन को मेंटेन करें और स्विंग्स क्रियेट करें यहां पर एक जनरल पॉइंट डिसकस करूंगा मैं जैसे कि आपने देखा कि मार्केट 300 पॉइंट का गैप अप हुआ बड मेरा 50 कॉंटिटी में लॉसेज किता हुआ हजार का लॉसेज पहले सी दिख रहा था तो यहां पर सिर्फ 3700 का यहां पर लॉस हो रहा है वो भी 50 कॉंटिटी में मतलब कि 1800 के अप्रॉक्स हमारा लॉस हो रहा है जब मार्केट हमारे अगेंस्ट में 300 पॉइंट गैप अप उपन हो रहा है तो यहां पर आप इसी लिए देख सकते हैं कि क्यों बोला जाता है कि option seller से यहां पर पैसा बनाते हैं कि यहां पर एक time value का हमको decay मिलता है हमको जो दो दिन में हाँ पर time मिला उसका time value का decay मिला और उसके बाद भी यह जो टोटल P&L है हमारा 3000 के नियरबाइ 3900 के नियरबाइ गया था जहां पर हमको एक exit का मौखा था बट यहां पर हमने वेट किया और further price को track करने के लिए और उसके बाद अभी भी अगर हम होते तो यह मुस्किल से 6-7 के around होता है कहने का मतलब कि as a option buyer अगर आपका भी carry forward करेंगे तो आपको जनरली losses देखने को मिलेंगे लेकिन option selling में क्या होता है कि 300 point is noticeable points तो यहां पर 300 point के gap up के बाद भी हमको at the money के premium में हमको as such कोई activity देखने को नहीं मिली तो इससे अगर आप पोजिशनल सेलिंग अगर प्रेक्टिस करना चाहते तो एक idea ले सकते हैं इससे कि किस तरह से price react करता है कि अगरे तो आज का जो इंट्राडी ट्रेडिंग वीडियो है उसको मैं separate वीडियो में यहां पर शूट करना चाहूंगा तो यहां पर अभी इस वीडियो को हम exit करते तो इसमें जस्ट हमने देखा कि हम कैसे पोजिशनल सेल को carry forward किया और यहां पर market हमारे अगेंस में 300 point gap up हुआ उसके बाद भी हम अपने expected loss में थे तो यह वीडियो को यहीं कतम करता हूं और मैं same day में एक second video यहां पर shoot करूँगा जिसमें यहां पर हम intraday trade को देखेंगे कि कैसे execution होगा ओके थैंक यू